तो मैं क्या सोच रहा हूँ ना कि हम लोग भी अपनी सुहागरात का वीडियो बना लेते हैं।
शादी के बाद सुहाग रात पे वो वाला वीडियो बनाने का सपना इंडिया का हर लौंडा देखता है, लेकिन बना कोई कोई पाता है। लेकिन अगर उसमें से एक दो गिने चुने लोग बना भी लेते हैं, अगर किसी के साथ ये वाला कांड हो जाए भैया तो तौबा तौबा कसम उसकी तो क्या ही बताऊं यार।
चोरी हो गई दादाजी, इज्जत चली गई हमारी, चोरी हो गई दादाजी, चोरी हो गई।
यस, Triptii Dimri यानी कि भाभी टू और हमारे Rajkummar Rao साल का तीसरा चौथा धमाका करने के लिए तैयार है यार। अपनी नई मूवी का trailer रिलीज कर दिया है, वो भी बिना किसी धूम धड़ाके के। Vicky Vidya Ka Woh Wala Video. अब वो वाले से आप समझ ही गए होंगे कि किसके बारे में बात हो रही है। इस trailer को देखकर बड़े लंबे टाइम के बाद मेरे चेहरे से मुस्कान नहीं जा रही है और ऐसा लग रहा है कि अरे भैया बस तुम्हारा ही तो इंतजार था, कहाँ थे तुम। अभी थोड़ा टाइम पहले बैड न्यूज आई थी जिसको देखकर मैं बड़े लंबे टाइम तक हंसती रही थी, मुझे मजा आया था, लेकिन उसका सेकंड वाला थोड़ा सा एंड वाला जो पार्ट था वो थोड़ा सैड हो गया था। बस मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि ये इसके साथ ना हो,
पूरी रात ऐसे सीडी चलाएंगे कि मतलब उस स्क्रैचेस आ जाएंगे सीडी पे।
जैसा रोस्ट मुझे trailer में देखने को मिला, अगर वैसी मूवी मिल गई ना तो मजा आ जाएगा देखकर यार। देखो भाई, Rajkummar Rao ने नो डाउट एक बार फिर से इंप्रेस कर दिया है। मैं सोच रही हूँ कि भाई इस साल बंदा ये क्या करके मानेगा। Srikanth, mister and Mrs Mahi, Stree two और अब ये वो वाला वीडियो भी। मतलब ये बंदा चाहता क्या है, कोई भी कैरेक्टर पकड़ा दो Rajkummar Rao को, उसी में फिट हो जाता है। इसे कॉमेडी करने को कह दो तो ये कॉमेडी कर लेगा, इसे श्रीकांत टाइप का एक कैरेक्टर करने को कह दो तो ये वो कर लेगा। भाई हर कैरेक्टर में ये फिट हो जाता है। और यहाँ पर जो इनके पंचेस है, जो इनके जो मासूमियत मुझे इनके चेहरे पर दिखी और जो लंबे बाल इनके दिखाए, वो सारी चीजें देखकर मुझे, मैं इनकी फैन हो गई हूँ यार। पूरी कहानी नाइन्टीज में सेट है और ऋषिकेश में सेट है, वहां पर ये दोनों रहते हैं, इनकी शादी होती है और शादी की रात ये दोनों डिसाइड करते हैं कि भैया चलो थोड़ा नॉटीनेस हो जाए, और ये डिसाइड करते हैं कि अपना वो वाला वीडियो बनाते हैं सुहागरात का और पूरी जिंदगी देखेंगे उसे, मजे करेंगे लाइफ का। अब किसी ने भैया इस मुद्दे पर फिल्म बनाने का आज तक सोचा ही नहीं, अब सोचा है तो इतना बढ़िया मटेरियल निकल कर आ रहा है, मैं तो ये सोच रही हूँ।
ये क्या घुमा रहे हो?
हमारे वाले वीडियो की सीडी।
अब सोचा तो सोचा और देख भी रहे थे कुछ सालों तक, लेकिन एक दिन वो डीवीडी जिसमें ये सारी चीजें स्टोर करके रखी हुई थी वो चोरी हो जाती है। बस फिर क्या था, अब ऐसे ऋषिकेश जैसे छोटे शहर में ये बातें ना मोहल्लों में आग की तरह फैल जाती हैं। बस फैल गई है वो सारी बातें। बस अब किस तरीके से ये डीवीडी वापस मिलेगी और कौन-कौन इसमें इन्वॉल्व होगा, ये सारी चीजें तो देखने को मिलेगी। देखो भैया, विक्की भैया ने तो वो तो तारीफ के काबिल है ही, उनके बारे में तो क्या बोलूं। लेकिन Triptii Dimri एनिमल में एक साइड कैरेक्टर के तौर पर उन्होंने शुरू किया था, फिर उसके बाद हमने उनकी बैड न्यूज भी देखी, बैड न्यूज में इतना पोटेंशियल मुझे लगा नहीं, देखो यार सीरियसली बोलूं तो, बट इस trailer को देखकर मुझे जो उन्होंने डायलॉग डिलीवरी दी है ना, आपका बेटा ठरकुल्ला है ठरकुल्ला, देखो जरा तुम भी एक बार।
रसगुल्ला सुना था ठरकुल्ला।
ठरक से दो लेवल ऊपर, ठरक ठरकी ठरकुल्ला।
भाई मुझे मजा आ गया, एकदम देसी वाइब आई है मुझे यहाँ पर Triptii Dimri को देखकर। तो मेरे लिए Triptii Dimri को इस मूवी में देखना सच में बहुत ही मजेदार होने वाला है। कॉमिक टाइमिंग उनकी कितनी अच्छी होने वाली है ये देखने में बहुत मजा आएगा। सबसे इंप्रेसिंग चीज मेरे लिए पता है क्या थी trailer में, मत इस मूवी में Mallika Sherawat है यार, समझ रहे हो तुम? जैसे ही मैंने उन्हें देखा मेरी आंखें बाहर आ गई, अरे ये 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 क्या कर रही है यहाँ पे, ऐसा एक्सप्रेशन था मेरा। वापस से मैं भीगे होठ वाले जोन में पहुंच गई और मैं देख रही थी अरे यार ये क्या कर रही है। और जो उनका पूरा का पूरा सीन दिखाया गया है उसे देखकर मुझे बहुत मजा आ गया। Vijay Raaz हैं जिनके साथ इनका थोड़ा लव स्टोरी वाला मटेरियल जमाने की कोशिश की जाएगी। I think Vijay Raaz इसमें पुलिस वाले का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं जो डीवीडी ढूंढने का काम करेंगे। और पीछे से एक बंदा, जब ये दोनों फर्स्ट I think इनकी मीट होती है तब ये दोनों मुलाकात करें, तो पीछे से एक बंदा पुलिस वाला आके कहता है कानून भीग गया है बारिश में। तुम वो सीन देखो एक बार।
कानून गीला हो गया सर।
ऐसे सिचुएशनशिप के डायलॉग्स तुम्हें भर भर के मिलने वाले हैं। भाई मुझे लग रहा था मैं कोई रोस्ट शो देख रही हूँ, कोई trailer नहीं है। बहुत मजा आने वाला है, पैसों की कोई कमी नहीं है, मैं मांग लूंगा किसी से। मतलब आजकल की जनरेशन के सारे डायलॉग अगर किसी मूवी में मुझे देखने को मिले हैं तो भैया ये वो मूवी है। तो भाई Mallika Sherawat को देखने के लिए नो डाउट मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। तो पूरी की पूरी ये मूवी एक रोलर कोस्टर होने वाली है। सबसे मजेदार चीज मेरे लिए ये देखने वाली चीज है कि भाई कॉमिक टाइमिंग कितनी अच्छी निकलती है इस मूवी की। बाकी एमएमएस तो लीक हो ही गया है Vicky Vidya का, है ना। बाकी राज इसे डायरेक्ट कर रहे हैं जिन्होंने इससे पहले Dream Girl और Dream Girl 2 बनाई है, अच्छी खासी बनाई है। मैं उम्मीद करती हूँ कि इसमें वो कुछ एक्स्ट्रा चीजें डालकर हमारे लिए कुछ अच्छा लेकर आएंगे। बट दिक्कत है भैया, दिक्कत तो है, पता है क्या है, ग्यारह अक्टूबर को रिलीज हो रही है, Alia Bhatt अपनी जिगरा लेकर आ रही हैं। ऐसे में एक भाई बहन की स्टोरी पर लोग फोकस करेंगे, उसे देखने जाएंगे और Alia Bhatt को देखने जाएंगे या फिर भाभी टू को Rajkummar Rao को देखने जाएंगे। कमेंट करके जरूर बताना मुझे। मैं मिलूंगी तुम्हें नेक्स्ट वीडियो में, तब तक तुम filmy jaat girl को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर लेना।